नमस्कार, मेरा नाम है सुमित सिंह मेहता, हाजिर हूं आपके सामने solid state physics से रिलेटेड एक और नया लेक्चर लेके। आज का हमारा है लेक्चर नंबर 19। आज इस लेक्चर में हम एक नया टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं और उस टॉपिक का नाम क्या है, lattice vibration. ठीक है ना, lattice vibration, इसमें दो वर्ड आ रखे हैं, एक क्या है लैटिस और एक क्या है वाइब्रेशन। जो वाइब्रेशन है वो, वो भी आपने सुना हुआ है और जो लैटिस है वो भी आपने सुना हुआ है। अब इन दोनों क्या करना है, कंबाइन करना है। ना वाइब्रेशन का मतलब क्या होता है, वाइब्रेशनल मोशन का मतलब क्या होता है, आप सब लोग जानते हो कि जब कोई एक ऑब्जेक्ट किसी एक मीन पोजीशन के अबाउट या बोल सकते हैं फिक्स पॉइंट के about to and fro motion करता है तो हम क्या बोलते हैं कि वो ऑब्जेक्ट क्या कर रहा है, वाइब्रेशनल मोशन कर रहा है, या बोल सकते हैं वो ऑब्जेक्ट वाइब्रेशन कर रहा है। दूसरी चीज़ क्या है यहाँ पर, लैटिस है। लैटिस क्या होता है, लैटिस को हम कैसे डिफाइन करते हैं, हम बोलते हैं कि जो अरेंजमेंट ऑफ एटम, यानी किसी एटम का या फिर एटम्स का ऐसा अरेंजमेंट जिसमें हर एटम की सराउंडिंग कैसी हो, आइडेंटिकल हो, उसे हम क्या बोलते हैं, लैटिस बोलते हैं। अगर अंग्रेजी में बोलूँगा तो मैं क्या बोलूँगा कि lattice is a arrangement of atom in which each atom have identical surrounding, जिसमें हर एटम की जो सराउंडिंग होगी वो कैसी होगी, आइडेंटिकल होगी, और उसे हम क्या बोलते हैं या फिर उस अरेंजमेंट को हम क्या बोलते हैं, लैटिस बोलते हैं। ठीक है ना। अब क्या करेंगे, अगर कोई हमारे पास लैटिस है और उस लैटिस में जो हर एटम है वो कहाँ है, उसके इक्विलिब्रियम पोजीशन पर है। कहाँ पर है, इक्विलिब्रियम पोजीशन पर है। और जैसे उस एटम को हम उसके इक्विलिब्रियम पोजीशन से डिस्प्लेस करेंगे, और डिस्प्लेस करने के बहुत सारे तरीके हो सकते हैं, हम उसको इलेक्ट्रिक शॉक देकर डिस्प्लेस कर सकते हैं, हम उसको हीट करके डिस्प्लेस कर सकते हैं, यानी बहुत सारे तरीके हो सकते हैं। ये पढ़ेंगे हम उन तरीकों को। तरीके हो सकते हैं कि हमने क्या किया, जो लैटिस में, जो लैटिस पॉइंट पर जो एटम है उसे हमने क्या किया, उसके मीन पोजीशन से डिस्प्लेस किया, हम बोल सकते हैं उसके इक्विलिब्रियम पोजीशन से डिस्प्लेस किया। तो और हम ऐसा अज्यूम करते हैं कि जो लैटिस में जो हर एटम है वो दूसरे एटम से एक इलास्टिक स्प्रिंग की हेल्प से क्या है, कनेक्टेड है। कैसे क्या अज्यूम करते हैं हम कि हर लैटिस में जो एक एटम है वो दूसरे एटम के साथ कैसे कनेक्टेड है, एक इलास्टिक स्प्रिंग की हेल्प से कनेक्टेड है। अब जैसे मैं उस एटम को क्या करूंगा, उसकी मीन पोजीशन से डिस्प्लेस करूंगा, तो वो क्या होना चाहेगा, अपने मीन पोजीशन में वापस आना चाहेगा। तो इस वजह से क्या होगा, वहां पर एक वाइब्रेशनल मोशन क्या हो जाएगा, क्रिएट हो जाएगा। हम बोल सकते हैं वो एटम अपने मीन पोजीशन के अबाउट वाइब्रेट करने लग जाएगा, और इस टाइप के वाइब्रेशन को हम क्या बोल देते हैं, lattice vibration बोल देते हैं। मैं थ्योरेटिकली सीखा, अभी पूरा एक्सप्लेन करेंगे उसको, हम लिख के चलेंगे, एक एक पॉइंट को हम मतलब समझ के चलेंगे। ठीक है, मैं एक वर्बली बताना चाह रहा हूँ आपको। ठीक, एक क्वेश्चन आपके दिमाग में और आता है कि क्यों मतलब हमें lattice vibration क्यों पढ़ रहे हैं। ठीक हो, देखो lattice vibration की हेल्प से हम क्या कर सकते हैं, किसी भी एक सॉलिड की थर्मल प्रॉपर्टी के बारे में इंफॉर्मेशन निकाल सकते हैं कि उसके थर्मल प्रॉपर्टी कैसी होंगी। जैसे फॉर एग्जांपल हम स्पेसिफिक हीट के बारे में जान सकते हैं, या बोल सकते हैं थर्मल कंडक्टिविटी के बारे में जान सकते हैं। किसकी हेल्प से, जो हम lattice vibration पढ़ेंगे उसकी हेल्प से। ठीक है, ओके, ये तो क्या था, थ्योरेटिकल एक्सप्लेनेशन था। अब इसको एक डिटेल में समझने की कोशिश करते हैं। तो हेडिंग डालो सबसे पहले क्या, lattice vibration. और सबसे पहले लिखो क्या, लैटिस। लैटिस क्या होता है, सबसे पहले लिखो क्या, हेडिंग डालो लैटिस, लैटिस। ओके, अभी हमने पढ़ा कि लैटिस क्या होता है, it is arrangement of atom in which each atom have identical surrounding. तो लिख के चलो इसके आगे, lattice, it is, it is arrangement of, arrangement of atom, atoms in which, in which each atom have, each atom have identical surrounding, identical, identical surrounding. Okay, उसे हम क्या बोलते हैं, लैटिस बोलते हैं। क्लियर होगी बात? ओके ना, अब देखो, अब इसको हम दिखाएंगे कैसे। In two D the lattice can be represented as, बताओ कैसे दिखा, कैसे दिखा सकते हैं हम टू डी में? आसान है, हमने पहले भी दिखा रखा है। इन टू डी अगर हम किसकी बात करें, इन टू डायमेंशन की बात करें, देखो थ्री डायमेंशन में दिखा नहीं सकते हम क्योंकि हमको ऐसे बनाना पड़ेगा। देखो टू डी में कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, इस तरीके से। ये जो पॉइंट है किसको दिखा रहे हैं, एटम को दिखा रहे हैं, जो कहाँ पर हैं, अपने लैटिस साइट पर हैं, ठीक है। ये जो पॉइंट है काले काले किसको दिखा रहे हैं, एटम को दिखा रहे हैं, जो कहाँ पर है, अपनी लैटिस साइट पर है। इस तरीके से बना दिया हमने। ओके, ये एटम है इस तरीके से। ओके, ये बनाए, और ये है, ये है, ये है, ये बनाया, फिर यहाँ भी बना दिया ऐसे करके, गोल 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 गोल, इन सबको मिला दो ऐसे लाइन से, ठीक है। इसे हम क्या बोलते हैं, लैटिस बोलते हैं, ठीक है। हमने पढ़ा हुआ है, ये कोई नई चीज़ नहीं है आपके लिए। ओके, ये क्या हुआ हमारा लैटिस हुआ ना। इस लैटिस की खासियत क्या होगी, जो मेरे में इसमें हर पॉइंट है, या बोल सकते हैं जो हर एटम है उसकी सराउंडिंग कैसी होगी, एक जैसी होगी, यानी सिमिलर होगी, ठीक है। ईच एटम है आइडेंटिकल सराउंडिंग या सिमिलर सराउंडिंग, ठीक है, तब हम इसे लैटिस बोलेंगे। अगर वहाँ पर कुछ सराउंडिंग में चेंज आ जाए तब हम इसे लैटिस नहीं बोलेंगे, ठीक है। ये इस तरीके से, तो ये क्या हो गया हमारा एक लैटिस हो गया, ठीक। तो ये डेफिनेशन होगी और ये उसका डायग्राम होगा, कहाँ, इन टू डायमेंशन। अगर थ्री डायमेंशन की बात करोगे ऐसा ही अरेंजमेंट कैसे हो जाएगा, ऐसे आपके ओर आ जाएगा। क्लियर ना। अब देखो, now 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 we can assume that, now we can assume that, assume that in lattice, in any lattice, any lattice, each atom, each atom is connected to, connected to other atom, other atom by elastic string, by elastic, elastic spring, ठीक है, क्या अज्यूम करेंगे हम कि जो एटम है, अभी तो सारे ऐसे लाइन से दिखा रखा है, जो ईच एटम है वो दूसरे एटम के साथ किससे कनेक्टेड होगा, एक इलास्टिक स्प्रिंग की हेल्प से क्या होगा, कनेक्टेड होगा। एक्चुअल में ऐसा नहीं होता है, या फिर किसी भी लैटिस में जो एटम या मॉलिक्यूल होते हैं वो किसी एक स्प्रिंग से या किसी एक इस तरीके से लाइन से कनेक्टेड नहीं होते हैं, वो एक दूसरे से कि-, किसकी हेल्प से बॉन्ड होते हैं, बॉन्ड की हेल्प से। जैसे हाइड्रोजन बॉन्ड, जैसे हमने पढ़े थे ना, हाइड्रोजन बॉन्ड हो गया, आयनिक बॉन्ड हो गया, ठीक है। एंड आयनिक बॉन्ड का मतलब उनके बीच क्या लग रहा है, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स लग रहा है, ठीक है। तो फोर्स की हेल्प से क्या होता है, एक दूसरे से कनेक्टेड होते हैं। लेकिन हम ऐसा अज्यूम कर सकते हैं कि वो किसकी हेल्प से कनेक्टेड है, एक दूसरे के, एक दूसरे के साथ एक इलास्टिक स्प्रिंग की हेल्प से क्या है, कनेक्टेड है ना। तो इस डायग्राम को हम कैसे रिप्रेजेंट लिख सकते हैं, इस तरीके से बना सकते हैं, ठीक है। तो ये क्या हो गया, हमारे एटम हो गए इस तरीके से, ओके, न्यू करके बना दो पहले, तो पहले सारे एटम बना देते हैं, ठीक है। फिर इनको किससे, अ, रिप्लेस कर देंगे, सॉरी किससे कनेक्ट कर देंगे, इलास्ट-, इलास्टिक स्प्रिंग की हेल्प से क्या कर देंगे, रिप्लेस मतलब कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। यूँ करके बनाओ, ठीक, थोड़ा ये टाइम ले रहा है, ऐसे बनाया, ऐसे बनाया, ठीक है। स्प्रिंग लगा दो यहाँ पर, देखो स्प्रिंग कैसे लगाएंगे, ऐसे लगाएंगे, ठीक है ना। अभी बार बार ऐसा बनाना पड़ेगा तो मैं स्प्रिंग को ऐसा बना दे रहा हूँ, ठीक है, ठीक, ऐसा बना सकते हैं स्प्रिंग को हम। ये, ये क्या है, स्प्रिंग है, ठीक है। स्प्रिंग को दिखाने का तरीका है, ये क्या है, स्प्रिंग है, ये भी क्या है, स्प्रिंग है, ठीक। फिर ऐसे इधर को भी होगा, ऐसे इधर, इधर से भी होगा, ऐसे इधर से भी, ऐसे इधर से भी, ऐसे इधर से भी। फिर यहाँ बना दो यूँ करके, यहाँ बना दो, कर कर कर, यहाँ बना दो, यहाँ बना दो, ठीक। बनाओ बनाओ सब बनाओ, ठीक है, अपनी अपनी कॉपी बनाओ, मैं यहाँ बना रहा हूँ, ठीक है। आप ये एटम बड़े बड़े बनाना, ठीक है। यहाँ बोल सकते हैं, बता, ऐसा कर सकते हैं कि आप एटम अलग अलग कलर से बनाओ और जो ये स्प्रिंग है उसको अलग कलर से बनाओ, ठीक है। आपके पास सुविधा अगर है अलग अलग कलर की, अलग अलग स्केच पेन है आपके पास, बढ़िया करके ऐसे ये सजा सजा के बनाना, ठीक, यूँ करके। ये रजिस्टर नहीं है, हाँ, पता चला बाद में पता करो रजिस्टर है, क्या है ये, स्प्रिंग है। और कैसी स्प्रिंग है, इलास्टिक स्प्रिंग है। अब इलास्टिक स्प्रिंग कैसी होती है, जब तक मैं ये बनाता हूँ सोचो इलास्टिक स्प्रिंग हम कैसे बोलेंगे। इसको बनाया मैंने यूँ करके। इलास्टिक स्प्रिंग क्या होती है बताओ फटाफट। मैंने ये बोला ना कि जो ये एटम होते हैं किससे कनेक्टेड होते हैं, इलास्टिक स्प्रिंग की हेल्प से कनेक्टेड होते हैं। तो आपको बताना है कि व्हाट इज इलास्टिक स्प्रिंग, पढ़ा है ना, कक्षा इलेवंथ में पढ़ा है, कक्षा टेंथ में पढ़ा है, नाइन्थ में पढ़ा है, ठीक है। तो इलास्टिक स्प्रिंग क्या होती है, ठीक है, ये जो स्प्रिंग है इसको हम कैसे अज्यूम कर रखा है हमने, इलास्टिक स्प्रिंग, इलास्टिक स्प्रिंग, ठीक है ना। ऐसी कोई स्प्रिंग लगी नहीं होती है एटम के बीच। एटम के बीच क्या होते हैं, फोर्स होते हैं, ठीक है, ionic force, van der Waals force, या बोल सकते हैं, अ, हाइड्रोजन फोर्स, ठीक है, ये फोर्स होते हैं। लेकिन अब हमने क्या अज्यूम कर रखा है कि जो ईच एटम है वो किससे कनेक्टेड है, इलास्टिक स्प्रिंग से कनेक्टेड है। इलास्टिक स्प्रिंग क्या होती है, अगर मेरे पास कोई स्प्रिंग है, मैंने उसको खींचा, ऐसे नीचे को खींचा, मैंने उसको डिस्प्लेस किया उसकी मीन पोजीशन से, और जैसे मैंने छोड़ा उसको वो कहाँ चला गया, उसने अपना जो पुराना जो कॉन्फ़िगरेशन था उसी को क्या कर लिया, रिगेन कर लिया। तब इस टाइप की जो स्प्रिंग होगी उसे हम क्या बोलेंगे, इलास्टिक स्प्रिंग बोलेंगे, जो डिफॉर्म नहीं होते। उसको डिफॉर्म करने पर, और जैसे हमने डिफॉर्मेशन फोर्स उसे हटाया या डिफॉर्मिंग फोर्स हटाया, उसने अपना जो इनिशियल कॉन्फ़िगरेशन था उसे क्या कर लिया, गेन कर लिया। तो इस टाइप की स्प्रिंग को हम क्या बोलते हैं, इलास्टिक स्प्रिंग बोलते हैं। तो ये जो स्प्रिंग लगी हुई है यहाँ पर ईच एटम के बीच, वो कैसी स्प्रिंग है, इलास्टिक स्प्रिंग है। क्लियर हुई बात।
ना अभी इसमें जो हर एटम है वो कहाँ है, इक्विलिब्रियम में है। इक्विलिब्रियम में कहने का क्या मतलब हुआ यहाँ पर कि जो हर एटम है अपनी लैटिस साइट पर है। अगर मैं यहाँ से एटम को हटाकर इसको मैं लैटिस पॉइंट से रिप्लेस कर दूं तो ये एटम की क्या है, लैटिस साइट है, और मैंने इस लैटिस साइट पर क्या रखा हुआ है, एटम रखा हुआ है, यूं करके, ठीक है। तो जहां पर एटम रखा जाता है उसे हम क्या बोलते हैं, लैटिस पॉइंट बोलते हैं, लैटिस साइट बोलते हैं। तो यहाँ पर इस पर्टिकुलर सिचुएशन में ये जो मेरे पास अरेंजमेंट है वो कहाँ है, इक्विलिब्रियम में है। और इक्विलिब्रियम में कहने का क्या मतलब हुआ कि यहाँ पर जो हर एटम है वो कहाँ है, अपनी लैटिस साइट पर है, या एग्जैक्टली अपनी लैटिस साइट पर है। इसको और थोड़ा सा ऐसे व्यवहारिक भाषा में बोलेंगे तो हम क्या बोलेंगे कि इस पर्टिकुलर सिचुएशन में जो हर एटम है वो अपनी मीन पोजीशन पर है। तो इसलिए हम क्या बोलेंगे कि जो अरेंजमेंट है पूरा का पूरा वो कहाँ है, अपनी इक्विलिब्रियम पोजीशन पर है। तो यहाँ पर लिख के चलेंगे अब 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 अरेंजमेंट इन, ऐसे लिखो, in above arrangement, in above arrangement, arrangement each atom, each atom is in, is in equilibrium, is in equilibrium. तो what do you mean by equilibrium, जो इक्विलिब्रियम है उसका मतलब क्या हुआ, what do you mean by equilibrium? Equilibrium means, equilibrium means each atom, each atom is at, is at its, each, या बोल सकते हैं each atom is exactly, exactly at its lattice site, its lattice site, lattice site वो कहाँ पर है, एग्जैक्टली अपनी लैटिस साइट पर है। और इस टाइप की सिचुएशन को क्या बोलेंगे हम, इक्विलिब्रियम बोलेंगे, ठीक है ना। अब हम क्या करेंगे, इसमें से किसी एक एटम को अपनी इक्विलिब्रियम, उसकी इक्विलिब्रियम पोजीशन से क्या करेंगे, डिस्प्लेस करेंगे, ठीक है ना। अब देखो क्या है, कुछ इस तरीके से एटम है, बड़ा बड़ा बताऊं, एक एटम ये है, एक एटम ये है और एक एटम ये है, ठीक है। इनके बीच क्या लगी हुई है, इस तरीके से स्प्रिंग लगी हुई, यहाँ पर ऐसे दिखा दिया मैंने क्योंकि यहाँ पर जगह है मेरे पास तो ऐसे दिखा दिया, ठीक है। जो कर इधर को भी स्प्रिंग है और इधर को भी है, इस तरीके से, ओके ना, ये ओके ना। इनमें से किसी भी एक एटम को, मान लिया मैंने इस एटम को, इस एटम को यहाँ से उठाकर कहाँ रख दिया है, इसको मैंने उठाकर यहाँ से डिस्प्लेस करके इधर रख दिया है, ठीक है। क्या कर दिया मैंने, इसको डिस्प्लेस कर दिया, ओके। डिस्प्लेस किया, कितना डिस्प्लेस किया, लेटेस्ट से मैंने इसको कितना डिस्प्लेस कर दिया है, एक्स डिस्प्लेस कर दिया है, ठीक है। किस एटम को, इस एटम को यहां से मैंने कितना डिस्प्लेस किया, इसको एक्स डिस्प्लेस किया। ये क्या थी, इसकी इक्विलिब्रियम पोजीशन थी और इसको इक्विलिब्रियम पोजीशन से मैंने इसको कुछ डिस्प्लेस कर दिया है। अब डिस्प्लेस कैसे होगा, बहुत सारे रीजन हो सकते हैं डिस्प्लेस होने के। ये डिस्प्लेस हो सकता है इसकी थर्मल एनर्जी की वजह से, या फिर बोल सकते हैं इसकी इंटरनल एनर्जी की वजह से। ये डिस्प्लेस हो सकता है कि मैंने इस पर हथौड़ा हथौड़ा मार दिया, मेरे पास कोई क्या है, एक स्टील की चीज़ है, कोई सॉलिड है, उसमें मैंने बाहर से मैकेनिकली फोर्स लगाया, मैकेनिकल फोर्स लगाया तो ये डिस्प्लेस हो जाएगा अपनी मीन पोजीशन से, ठीक है। या फिर कोई ऐसा हो सकता है कि मैंने इसको इलेक्ट्रिक शॉक दे दिया, या बोल सकते हैं यहाँ पे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स लगा दिया, तो उसकी वजह से भी क्या हो सकता है, ये एटम अपनी मीन पोजीशन से डिस्प्लेस हो सकता है। मैंने इसको कितना डिस्प्लेस कर दिया, एक्स डिस्प्लेस कर दिया है इसकी मीन पोजीशन से। ना आप देखो होगा क्या, जो एटम हमने डिस्प्लेस कर रखा है वो कहाँ आना चाहेगा, अपनी मीन पोजीशन में आना चाहेगा। मीन पोजीशन करने का मतलब जहाँ वो इनिशियली जहाँ पर था वहाँ पर आना चाहेगा, यानी अपनी इनिशियल कॉन्फ़िगरेशन को गेन करना चाहेगा। यानी ये जो एटम यहाँ गया है, यहाँ से कहाँ आना चाहेगा, इधर आना चाहेगा। लेकिन ये एटम का कुछ ना कुछ मास होगा, तो अपनी मास की वजह से या बोल सकते हैं अपने इनर्शिया की वजह से वो यहाँ पर रुकेगा नहीं, वो क्या कर जाएगा, अपनी मीन पोजीशन को या फिर अपनी इक्विलिब्रियम पोजीशन को क्रॉस कर जाएगा और कहीं यहाँ आ जाएगा, ठीक है। कहाँ आ जाएगा, कहीं यहाँ आ जाएगा। फिर अगेन क्या होगा, अगेन फिर ये कहाँ है, अपनी इक्विलिब्रियम पोजीशन में नहीं है, तो अगेन ये कहाँ जाना चाहेगा, अपनी इक्विलिब्रियम पोजीशन में जाना चाहेगा। अगेन इसके बाद क्या इनर्शिया है, मास है, मास की वजह से इनर्शिया है, तो अगेन यहाँ पर नहीं रुकेगा, फिर यहाँ चला जाएगा, फिर यहाँ को आएगा, फिर यहाँ जाएगा, फिर यहाँ, फिर यहाँ, फिर यहाँ, फिर यहाँ। यानी क्या होगा, ये जो एटम होगा वो अपनी मीन पोजीशन के ओर क्या करने लग जाएगा, मीन पोजीशन के अबाउट क्या करने लग जाएगा, ऑसिलेट करने लग जाएगा, बोलते हैं वाइब्रेट करने लग जाएगा। और इस टाइप के वाइब्रेशन को हम क्या बोलते हैं, lattice vibration बोलते हैं। lattice vibration क्यों बोला, क्योंकि कहाँ हो रहे हैं, लैटिस में हो रहे हैं, ठीक है। यहाँ बोल सकते हैं हमने एक लैटिस की हेल्प से हमने इस टाइप के वाइब्रेशन को एक्सप्लेन करने की कोशिश की है, तभी हम इसको क्या बोलते हैं, lattice vibration बोलते हैं, ठीक है। तो इसी को हम क्या करते हैं, क्या करते हैं, लिख, लिखना चाहते हैं। नाउ व्हेन वी डिस्प्लेस, तो लिख के चलो, when we displace, when we displace, displace an atom, an atom from, from its equilibrium position, equilibrium position, position, then it result, it results in vibration या vibrational motion, vibrational, vibrational motion of atom, vibrational motion of atom, ठीक है। And this vibrational motion of atom is known as lattice vibration, and this vibrational, vibrational motion of atom, motion of atom is known as, known as lattice vibration, is known as lattice vibration, ठीक है। इसे हम क्या बोलते हैं, lattice vibration बोलते हैं। समझ में आ गया, डेफिनेशन समझ में आया, ठीक है। अब देखो सम इंपॉर्टेंट पॉइंट, हिंट डालो, some important point, some important point, ठीक है, ओके। पहला पॉइंट डालो, पहला पॉइंट डालो, देखो ध्यान से देखो, पहला पॉइंट डालने से पहले एक चीज समझो। अब जैसे ही मैं इस एटम को डिस्प्लेस करूंगा, जैसे ही मैं इस एटम को डिस्प्लेस करूंगा, किस वाले को, इस वाले को, देखो ये एटम इससे भी तो इससे भी तो कनेक्टेड है, है कनेक्टेड, हाँ है, तो इसका मतलब ये भी तो डिस्प्लेस होगा थोड़ा सा, और ये इससे कनेक्टेड है तो ये भी डिस्प्लेस होगा। यानी यहाँ पर मैं अगर किसी एक एटम को डिस्प्लेस करता हूँ तो उसका इफेक्ट हर एटम में जाता है। उस लैटिस में जितने भी एटम प्रेजेंट हैं वो हर एटम में उसका इफेक्ट क्या होता है, जाता है। ठीक है, तो मैं ये बोल सकता हूं कि जो यहाँ पर ऑसिलेशन है या बोल सकते हैं वाइब्रेशन है वो कैसे हैं, कपल्ड है, यानी जो फोर्स है यहाँ पर वो कैसा है, कपल्ड है। बोल सकता है अगर मैं इसको यहाँ से डिस्प्लेस करूँ, यहाँ पर ले जाऊँ तो ये भी क्या होगा, डिस्प्लेस हो जाएगा, ये भी क्या हो जाएगा, डिस्प्लेस हो जाएगा। यानी एक एटम को डिस्प्लेस करने में उसका इफेक्ट हर एटम में क्या होगा, आएगा। ठीक है, तो इसको लिख के चलेंगे, कैसे लिखेंगे हम, since, since each atom, each atom, each atom is connected to each other, to each other with the help of, with the help of elastic, elastic spring, spring, hence, hence on, hence on displaced, displace any one atom, any one atom, it affect, it affect all other atom, all other atom present in, present in the lattice, in the lattice. ठीक है, क्या बोल सकते हैं हम कि since each atom is connected to each other with the help of elastic spring, hence on displace any one atom it affect all the other atom. ठीक है, ऐसा हम सोच सकते हैं। ठीक है, अगर मैं एक को डिस्प्लेस करूंगा तो उसके अगल बगल ऊपर नीचे जितने भी एटम होंगे उन सब में उसका इफेक्ट होगा। माना मैंने इसको डिस्प्लेस किया, अगर मैं इसे डिस्प्लेस करूंगा उससे ये भी इफेक्टेड होगा, ये भी इफेक्टेड होगा, ये भी इफेक्टेड, ये भी इफेक्टेड, यानी हर एटम क्या हो जाएगा, इफेक्ट हो जाएगा अगर मैं किसी भी एक एटम को क्या करता हूं, उसके मीन पोजीशन से डिस्प्लेस करता हूं। क्लियर, ये पहला पॉइंट होगा। दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, lattice vibration occurs at all temperature. ठीक है, क्या है, lattice vibration, lattice vibration, vibration occurs, occurs at all temperature, at all temperature. Her temperature में क्या होते हैं, lattice vibration अकर्स होते हैं। यानी वाइब्रेशन किसी भी सॉलिड के अंदर जो एटम का वाइब्रेशन है वो हमेशा वहां प्रेजेंट होता है, चाहे उसका टेम्परेचर कुछ भी हो। इवन एट, यहां पर लिख के चलेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, even at, even at absolute zero, absolute zero temperature. Absolute zero का मतलब जीरो केल्विन टेम्परेचर में भी वहां पर वाइब्रेशन होंगे, even at absolute zero temperature, ठीक है, क्लियर हुई बात। तो lattice vibration, vibrations occurs at, at all temperature even at absolute zero temperature, ठीक है, ये सेकंड पॉइंट हो गया। थर्ड पॉइंट लिखो, थर्ड पॉइंट लिखो, ऐसे लिखो कॉज ऑफ, क्या कारण हो सकते हैं, cause of vibration, cause of vibration, ठीक है। देखो पहला कॉज तो क्या हो सकता है, पहला कॉज हो सकता है क्या, इंटरनल एनर्जी ऑफ सॉलिड, ठीक है, internal energy of solid, internal energy of solid, ठीक। इंटरनल एनर्जी का मतलब टेम्परेचर से रिलेटेड हुआ, ठीक है, जो किसी सॉलिड की इंटरनल एनर्जी होती है उसकी वजह से क्या हो सकते हैं, ये वाइब्रेशन हो सकते हैं, ठीक है। दूसरा कॉज क्या हो सकता है, any mechanical force, external mechanical force, external mechanical, mechanical force, ठीक है। जैसे हमने हथौड़ा लिया और हथौड़े से किसी एक गिलास पे मारा या बोल सकते हैं किसी भी एक, अ, सॉलिड पे मारा तो होता है टन से वाइब्रेट करता है ना, ठीक है, वही क्या है, lattice vibration है। तो कोई भी एक एक्सटर्नल फोर्स हो सकता है, क्या हो सकता है, कोई एक एक्सटर्नल मैकेनिकल फोर्स हो सकता है, या क्या हो सकता है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स होता है, हो सकता है, क्या हो सकता है, external electromagnetic force, external electromagnetic magnetic force भी हो सकता है, ठीक है। एक्सटर्नल इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स भी क्या कर सकता, क्या हो सकता है, वाइब्रेशन के लिए का कारण हो सकता है, ठीक है, किसी भी एक सॉलिड में। नाउ अब देखो, अब इतना हो गया, यहाँ तक लिख दिया। अब लिखो why do we read vibration, lattice vibration. अरे यार ये तो बहुत ही गंदा हो रखा है, सॉरी यार, सॉरी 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 सॉरी, इसने गंदा कर दिया सब। Why do we read lattice vibration, lattice vibration क्यों करते हैं, क्यों पढ़ते हैं lattice vibration? Study of lattice vibration give us, study of lattice vibration give us information about, information about, about thermal properties of, thermal properties of any solid, any solid, ठीक है। एज जैसे क्या हो सकते हैं thermal property, specific heat, स्पेसिफिक, स्पेसिफिक हीट हो सकता है, या क्या हो सकता है, थर्मल कंडक्टिविटी, थर्मल कंडक्टिविटी हो सकता है, ठीक है, एक्स्ट्रा ईटीसी। ओके, तो lattice vibration की हेल्प से या फिर इस कॉन्सेप्ट की हेल्प से हम किसी भी एक सॉलिड की जो थर्मल प्रॉपर्टी है उनके बारे में क्या कर सकते हैं, पता कर सकते हैं, या फिर थर्मल प्रॉपर्टी किस तरीके से चेंज होंगी या किस तरीके से उनका बिहेवियर रहेगा अलग-अलग टेम्परेचर पर, उसे हम क्या कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं या फिर उस, उसके बारे में स्टडी कर सकते हैं। ओके ना, तो ये क्या होगा, इंट्रोडक्शन होगा किसका, lattice vibration का। नाउ आज के लिए इतना बहुत है इंट्रोडक्शन में, ठीक है। मुझे ऐसा लग रहा है कि जब मैं इसको लिख रहा हूँ तो लिखने में उतना मज़ा नहीं आ रहा है, ठीक है, क्योंकि सॉलिड में होता ही ऐसा है, आप लिखाने को जाओगे तो आप बोल कम पाओगे, अगर आप बोलोगे तो आप लिखा नहीं पाओगे। सॉलिड में ये प्रॉब्लम रहती है, लेकिन कोई बात नहीं, हम मैनेज कर लेंगे। थोड़ा बहुत इसमें तो लिखाना ही पड़ेगा क्योंकि इंट्रोडक्टरी पार्ट है तो उसमें थोड़ा बहुत लिखाना पड़ेगा, लेकिन जो आने वाले लेक्चर है उसमें लिखाने का काम कम करूंगा मैं और समझाने का काम ज़्यादा करूंगा, ठीक है, क्लियर हुई बात ना। अब देखो, अब कल क्या पढ़ेंगे हम, नेक्स्ट लेक्चर में क्या होगा हमारा, ये क्या पढ़ लिया हमने, एक इंट्रोडक्शन दिया किसका, lattice vibration का। अब देखेंगे lattice vibration अलग-अलग मॉलिक्यूल में कैसे होंगे। पहले हम देखेंगे किसके लिए, मोनोएटॉमिक मॉलिक्यूल के लिए, फिर देखेंगे किसके लिए हम, डायटोमिक मॉलिक्यूल के लिए, ठीक। नेक्स्ट लेक्चर में उनको हम क्या करेंगे, एक एक करके डिस्कस करेंगे। आज के लिए बस इतना ही, ठीक। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट लेक्चर में टॉपिक के साथ, तब तक थैंक यू, धन्यवाद।